बड़ा टाइम लगा रहे हैं, अंदर डॉक्टर क्या जड़ी बूटी गिसरा है, इतनी देर में तो मरीज ठीक होके आ जाए ब्रॉक टाम चल रहा है अरे भाई साब कहा दे मारा अपने आपको अक्सिटन्ट हो गया था कैसे? आत्मत्या करने जा रहे थे, बच गए तुमको तो मरी जाना चाहिए था आत्मत्या वे नहीं कर पाए सही से, क्या करोगे जिन्दगी में? मेक्स ए चल पपुए नंबर आ गया, चल हाज बताईए क्या समझ से है डाक्टर जी दो दिन से टटी नहीं आ रही है आपको अरे नहीं, हम तो रोज खेतों में खाट डालने जाते हैं जे जे, इनकी नहीं निकलती है तो आप क्या बोल रहे हैं, इनको बोलने दीजे न अच्छा, नहीं ऐसा है न, आप सुन नहीं पाएंगे बोल रहे पपुए, बोल, का बीमारी है, बोल अर्ज किया है कि पेट ने भी कर ली है खाने से कटी कि पेट ने भी कर ली है खाने से कटी तभी तो नहीं हो रही है दो दिन से कटी वाऑँ वाँ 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 चुप, चुप करो हौट ठीक से बताई गया हूँ अरे कहा बताएं डाक्टर सहाप बड़ा सुड़ा पाता है अगर किसी कुर्शी पर बैठा हो और ये पात दे तो अंहाँ तो लकड़ी तक सब जाती है हुहां एक्जम्पल कहें दे रहे हो, समझना आ गया हमारी, थोड़ी सी अपच है बस, अरे पपुआ, अपच तो हमाई ठीक कर देते, अपने गाओं में राम गोपाल है न, उसने एक सलूसन मनाया है, एक बार पियो और सारी अतड़ियां बाहर, मेरा मतलब है, सारी गंदगी बाहर, तो महाई पास कहा है आई हो, अरे दिक्कत कुछ और है, जब से जब से इनका पापेट खराब हुआ, बहुत पाता है, तो जैसे ही ये पादना शुरू किये हैं, आस पास के सारे मच्छरों को आजीब नसा रहता, और नसे में जब मच्छर ने काटा, तो बड़े बड़े आगई, तो आप क्या चाते हो, हम इनका इलाज करें हैं मच्छरों का, इनका तो हम कर लेंगे, बस वो फपोला पड़ गए, उनके लिए कुछ गोली दे देओ, अरे कमार करते हो यार, इत्तिसी बात थी था हुंसे कहिते, हमारे पापा तो मच्छरों का इलाज करते हैं, का अरुज क्या है, सुनियागा, कि डॉक्टर के पास आना तो एक फैसन है, कि डॉक्टर के पास आना तो एक फैसन है और सामने बास बैसन है, पीछे रेलवे स्टेशन है, मतलब ये है कि इंडिया में, सब अपना इलाज खोदा ही कर लेते हैं, यहां सब डाक्टर हैं इसलिए तो कह रहा है कि सामने बाज पेशन है पीछे रेलवे स्टेशन है यहां हाथ मुझ धोईए और टेन पकड़ की गाउं लोड जाईए सही पकड़े हैं भाग यहां से अरे भाग सबसूद आम बरबाद कर दिया अरे भाई नेक्स बलाओ नेक्स नेक्स